This is your maths class exercise 12.1 हमने स्टार्ट की हुई है। क्वेश्चन नंबर वन और टू मैंने आपको कराए थे। आई होप आपको समझ आ गए होंगे। अब हम करते हैं question number three, four and five. Question number three is fill in the blanks. The hour hand takes dash hours to move two to nine. जो आवर्स एंड है वो कितना टाइम लेता है टू से नाइन तक मूव करने के लिए। देखो यहाँ पे किसकी बात हो रही है, आवर्स की। जब यहाँ पे हमारी क्लॉक टू से नाइन तक मूव कर कर जाएगी तो कितने स्टेप चलेगी, सेवन स्टेप। तो कितने आवर्स कंप्लीट हुए, सेवन आवर्स। ठीक है, टू से नाइन तक आप जाओगे तो कितने स्टेप्स जाएँगे, देखो ये ट्वेल्व होता है, ये वन, ये टू, ये थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, इस तरह से सेवन, एट, नाइन। कितने स्टेप चले देखो, कितने स्टेप हुए। टू के बाद सीधा नाइन पे जाना है आपको, ये नाइन है, ठीक है। One two three four five six seven, कितने स्टेप चले, seven step. The minute hand take dash minute to move from three to five. Three से फाइव तक जाने के लिए मिनट हैंड कितना टाइम लेते हैं, थ्री से फाइव मिनट की बात हो रही है यहाँ पे, आवर्स की नहीं हो रही। जहाँ छोटी छोटी डॉट दी होती है इस टाइप में, फिर आगे कोई मिनट दे रखा है। अब यहाँ थ्री से फाइव मिनट तक जाने के लिए आपको कितने स्टेप, कितना, कितने मिनट मूव करना होगा, टू मिनट ही तो मूव करना होगा। कितने मिनट, टू मिनट। मिनट का आंसर मिनट में जाएगा, आवर्स का आंसर आवर्स में जाएगा। The hours hand take dash hours to from two to six. जो आवर्स एंड है वो टू से सिक्स तक मूव करने के लिए कितना टाइम लगाएगा, टू से सिक्स। देखो two three four five six, two से सिक्स तक जाने के लिए one two three four, two से तो चला और सिक्स तक जाएगा, तो कितने स्टेप हुए, four step, four step move करेगा। The minute hand take dash minute to move from one to five. One से फाइव तक जाने के लिए मिनट हैंड कितना मूव करेगा, देखो वन से फाइव तक जाने के लिए मिनट हैंड कितना, मिनट हैंड की बात कर रहे हैं, मिनट हैंड में वो डॉट्स आती है इस तरह से थ्री फोर फाइव। वन से फाइव तक जाना तो कितने स्टेप चले, वन से चला और फाइव तक जाके स्टॉप होगा ना, वन टू थ्री फोर, कितने स्टेप हो गए, फोर। मिनट का आंसर मिनट में आएगा, आवर्स का आंसर आवर्स में। How many minutes are there in one hour. One hour में सिक्सटी मिनट होते हैं। वन आवर में कितने मिनट होते हैं, sixty minute. In how many hours the hour hand complete one round of the dial. जो डायल होता है, डायल होते ही पूरा जो वो आप लोग मतलब क्लॉक, वॉल क्लॉक देखते हो या हैंड वॉच पहनते हो तो उसमें जिसके ऊपर नंबर लिखे होते हैं उसको डायल कहते हैं। तो कितने आवर कंप्लीट होकर, in how many hours the hour hand complete one round, one round of dial कितने में कंप्लीट होता है, ट्वेल्व आवर में। अगर यहाँ वन ओ क्लॉक में वापस वन ओ क्लॉक आने के लिए कितने आवर्स चाहिए, twelve, twelve hours. Question number third, four, five आपको अपनी बुक में ही फिल करना है और अच्छे से इसकी प्रैक्टिस भी करनी है।
अगर आपको कहीं भी कोई डाउट है तो आप क्लियर कर लेना। Thank you, have a nice day.